Vidhwa Pension Yojana. दोस्तों vidhwa Pension Yojana राज्य सरकार के द्वारा शुरू की गई बहुत ही बड़ी स्कीम है और लगभग हर राज्य में जो है vidhwa Pension Yojana चलाई जाती है। बेसिकली आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं vidhwa Pension Yojana क्या होता है, अलग अलग राज्य के लिए विधवा पेंशन हेतु कैसे आवेदन किया जाएगा, क्या कुछ रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स होने वाला है और रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन कैसे किया जा सकता है, साथ ही ऑफलाइन कैसे किया जा सकता है। उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel tech gupta को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर क्लिक करके चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर लेना और इस छोटे से नन्हे से बेल आइकन को दबाकर ऑल कर देना ताकि आपको हमारे हर वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। सबसे दोस्तों सबसे पहले आपको चले जाना है गूगल पे और गूगल पे आकर आपको सर्च करना है vidhwa Pension Yojana. जैसे ही आप vidhwa Pension Yojana सर्च करेंगे बहुत सारे रिजल्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। आपको स्क्रॉल डाउन करना है, स्क्रॉल डाउन करके आपको नीचे यहाँ पर चले जाना है और मोर रिजल्ट पे आपको क्लिक कर देनी है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको जो है विधवा पेंशन रिलेटेड अपडेट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक यूआरएल देखने को मिल रहा है vidhwa Pension Yojana SSPY vidhwa pension, और यहाँ पर ये जो पब्लिश किया गया है सरकारी योजना डॉट कॉम के थ्रू, इसी पे आपको जाना है क्योंकि यहीं पर आपको जो है जेन्युइन अपडेट देखने को मिलेगा। सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देनी है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको जो है vidhwa Pension Yojana से संबंधित सभी जानकारी देखने को मिल जाएंगी और vidhwa Pension Yojana क्या है उसके लिए जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जैसे कि कुछ गिने चुने राज्य हैं, विधवा पेंशन बिहार है, विधवा पेंशन महाराष्ट्र है, राजस्थान के लिए है, झारखंड के लिए है और भी अलग अलग राज्य के लिए यहाँ पर vidhwa Pension Yojana की जानकारी दी गई है जिसे आप आकर पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात करें तो vidhwa Pension Yojana जो राज्य सरकार के द्वारा राज्य की विधवा महिलाओं को जीवन यापन करने के उद्देश्य से शुरू की गई एक योजना है। ठीक है, इस योजना के तहत अलग अलग सरकार अलग अलग पैसे देती है। कहीं पे सरकार पाँच सौ रुपये पर मंथ देती है, कहीं पे आठ सौ रुपये पर मंथ दिया जाता है, वहीं कहीं पे पंद्रह सौ रुपये भी सरकार के द्वारा दिया जाता है और कहीं कहीं पे छब्बीस सौ रुपये पर मंथ भी महिला को दिया जाता है। तो ये डिपेंड करता है कि महिला के घर में कितने परिवार हैं, महिला आश्रित है या नहीं, निराश्रित महिला है, क्या कुछ है, सब कुछ डिपेंड करता है। तो यहाँ पर आकर जो है पूरी जानकारी पढ़ सकते हैं। बात करते हैं vidhwa Pension Yojana के तहत बेनिफिट्स की, तो बहुत सारे बेनिफिट्स राज्य की महिलाओं को मिलता है। हाईलाइट्स की बात कर लेते हैं तो योजना का जो नाम है vidhwa Pension Yojana है, शुरू किया गया है राज्य सरकार के द्वारा महिलाओं को आर्थिक स्थिति, आर्थिक मदद उपलब्ध कराने के उद्देश्य से। लाभार्थी जो है राज्य की हर एक महिला होने वाली है। राज्य जो इन लोगों को आर्थिक सहायता सीधे बैंक खाते में मिलेगा। उसके बाद राज्य की बात करें तो इस आर्टिकल में सरकारी योजना डॉट कॉम के द्वारा जो दिया गया है आपको उसमें लगभग हर राज्य के लिए जानकारी दी गई है। योजना जो शुरू किया गया है केंद्र सरकार के द्वारा संचालन घोषणा की गई है, लेकिन राज्य सरकार के द्वारा इस योजना का संचालन किया जाता है। तो यहाँ पर केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों का बहुत बड़ा इसमें योगदान है, ठीक है। यहाँ पर अगर आप आएंगे तो आपको जो है उत्तर प्रदेश vidhwa Pension Yojana की जानकारी दी गई है। तो उत्तर प्रदेश में क्या है उसकी जानकारी लेते हैं, उसके बाद आगे स्टेट की भी हम बात करेंगे। तो उत्तर प्रदेश vidhwa Pension Yojana की शुरुआत राज्य के सभी विधवा महिलाओं को आर्थिक सहायता उपलब्ध कराने के उद्देश्य से किया गया है। उत्तर प्रदेश की अगर बेसिकली बात करें तो उत्तर प्रदेश में तीन सौ रुपये प्रति माह महिलाओं को दिया जाता है राज्य सरकार के द्वारा। अगर आप निराश्रित महिला हैं, आपकी उम्र जो है 18 से 60 वर्ष के बीच है और आप उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो आपको सरकार के द्वारा तीन हज़ार रुपये प्रति माह दिया जाएगा आजीवन, जब तक आप जिंदा है तब तक, ठीक है। इसके लिए आप जो है एन एस ए पी के तहत आ, मदद उपलब्ध कराई जाती है। ऑफिशियल वेबसाइट जो है S S P I S S P Y dot U P dot G O V dot in पर जाकर आप जो है आवेदन कर सकते हैं उत्तर प्रदेश के लिए। आगे आवेदन की हम कंप्लीट प्रोसेस की बात करेंगे। उसके बाद एक जो है इंदिरा आवास योजना, सॉरी इंदिरा गांधी vidhwa Pension Yojana है। इंदिरा गांधी vidhwa Pension Yojana बेसिकली जो है केंद्र सरकार की योजना है, ठीक है। इसमें जो है केंद्र सरकार के द्वारा जो है लाभ दिया जाता है और केंद्र सरकार के द्वारा जो है सभी महिलाओं को आ, भारत के हर राज्य की, आप किसी भी राज्य से हैं, बिहार से हैं, हरियाणा से हैं, हिमाचल प्रदेश से हैं, कहीं से भी आप हैं, आपको जो है तीन सौ रुपये प्रति माह पेंशन के रूप में दिया जा सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं केंद्र सरकार के द्वारा इंदिरा गांधी vidhwa Pension Yojana नाम से पेंशन योजना की शुरुआत की गई है। इस योजना के तहत दी तहत भी विधवा महिलाओं को वित्तीय सहायता केंद्र सरकार के द्वारा सीधे बैंक खाते में उपलब्ध कराई जाती है। और इस योजना का जो नाम है इंदिरा गांधी vidhwa Pension Yojana रखा गया है, जो केंद्र सरकार की योजना है। यानी आप जो है भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं, आप जो है इस योजना का लाभ लेने के लिए पात्र हैं, आप जो है इस योजना का लाभ ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं तो केंद्र जो है आपको इंदिरा गांधी vidhwa Pension Yojana के तहत तीन सौ रुपये प्रति माह दिया जाता है। और एलिजिबल कौन है तो 40 से 60 वर्ष के भीतर जो भी महिला विधवा है वही केवल आवेदन कर सकती है। अगर आपकी उम्र जो है 40 वर्ष है और 60 वर्ष तक आपने आवेदन कर लिया तो आपको जो है इंदिरा गांधी vidhwa Pension Yojana का लाभ मिल सकता है। तो इस प्रकार से अगला जो है बिहार vidhwa Pension Yojana. बिहार vidhwa Pension Yojana के तहत चार सौ रुपये प्रति माह दिया जाता है महिलाओं को। और इसके तहत जो कौन महिला आवेदन कर सकती है तो जिनकी पति की मृत्यु हो गई है और उनकी उम्र जो है 18 वर्ष से 60 वर्ष के भीतर है तो वो जो है आवेदन कर सकते हैं। ये बिहार का था। उसके बाद महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र के लिए भी vidhwa Pension Yojana चलाई जाती है। इसके तहत जो है महाराष्ट्र सरकार के द्वारा विधवा महिलाओं को नौ सौ रुपये प्रति माह पेंशन दिया जाता है, ठीक है, महाराष्ट्र vidhwa Pension Yojana के तहत। और इस योजना के तहत जो है राज्य की हर एक विधवा महिला आवेदन कर सकती है जिनकी उम्र 18 से 60 वर्ष के बीच है। उसके बाद यहाँ पर जो है पारिवारिक वार्षिक आय जो है इक्कीस हजार से कम होनी चाहिए। अनिवार्यता वगैरह आप जो है सरकारी योजना डॉट कॉम पर आकर पढ़ लीजिएगा, यहाँ पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी।
अगला जो है राजस्थान vidhwa Pension Yojana है। इस योजना के तहत भी है महिला को सात सौ पचास रुपये प्रति माह पेंशन दिया जाता है। 18 से 55 वर्ष की महिला आवेदन अगर करती है तो उनको सात सौ पचास रुपये प्रति माह, 60 से 75 वर्ष के बीच की अगर महिला आवेदन करती है विधवा पेंशन के लिए तो उन्हें एक हज़ार रुपये प्रति माह। इसी प्रकार से अगर 75 वर्ष से अधिक आयु की महिला आवेदन करती है तो उन्हें पंद्रह सौ रुपये मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या कुछ एलिजिबिलिटी है। झारखंड में भी विधवा पेंशन योजना चलाई जाती है। झारखंड की अगर बात करें तो झारखंड के तहत जो है यहाँ पर आप लोगों को बेनिफिट मिलता है, वो छः सौ रुपये प्रति माह मिलता है और यहाँ पर जो अठारह से साठ वर्ष के बीच की महिला आवेदन कर सकती है। तो सिंपली आप यहाँ पे देख सकते हैं झारखंड सरकार के द्वारा भी विधवा पेंशन के तहत 18 से 60 वर्ष की महिलाओं को छः सौ रुपये प्रति माह देने का प्रावधान रखा गया है। अब आप लोग तो विधवा पेंशन के रिलेटेड जानकारी ले ही रखे हैं। अब बात करते हैं आवश्यक दस्तावेज क्या-क्या होने वाले हैं। तो आवेदक को जो है आधार कार्ड होना चाहिए, महिला का बेसिकली आधार कार्ड, पति का मृत्यु प्रमाण पत्र, मृत्यु प्रमाण पत्र अगर नहीं है तो वो आपका जब पति का मृत्यु हुआ होगा उस टाइम हॉस्पिटल से वेरीफाई करके मिल जाएगा। अगर अभी तक नहीं मिला है तो आप जो है मृत्यु प्रमाण पत्र के लिए आवेदन कर सकते हैं। बेसिकली वेरीफाई करता है एमबीबीएस डॉक्टर, तो उसका जो प्रोसेस है अगर आप जानना चाहते हैं तो कमेंट करिएगा, मैं आपको जो है वीडियो दे दूंगा। उसके बाद जो है निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, आय प्रमाण पत्र चाहिए, आयु प्रमाण पत्र की आवश्यकता है, बैंक पासबुक आपको देना होगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कुछ बेसिक सी डिटेल है, जैसे कि यहाँ पर मोबाइल नंबर है, पासपोर्ट साइज फोटो है, आधार कार्ड जो है आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक होना अनिवार्य है। यहाँ पर देख सकते हैं अलग अलग राज्यों में सरकार के द्वारा मांगी जाने वाली आवश्यक दस्तावेजों की सूची थोड़ी बहुत भिन्न हो सकती है, लेकिन सामान्य तौर पर इतने ही दस्तावेज है जो vidhwa Pension Yojana के आवेदन के लिए आवश्यक है। तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ा बहुत जो है अलग हो सकता है। एलिजिबिलिटी की बात कर लेते हैं तो एलिजिबिलिटी भी कुछ खास नहीं है, एलिजिबिलिटी भी नॉर्मल है। बात करते हैं इसके ऊपर तो महिला जो है, आवेदक जो महिला है वो विधवा होनी चाहिए, आवेदक महिला की आयु जो 18 से 60 वर्ष के बीच होनी चाहिए। उसके बाद राज्य सरकार के अधीन, उदाहरण अगर आप बिहार से आते हैं तो आप बिहार vidhwa Pension Yojana के लिए ही आवेदन कर सकते हैं, आप महाराष्ट्र vidhwa Pension Yojana के लिए नहीं कर सकते हैं। यानी आप जिस राज्य से बिलोंग करते हैं, मान लेते हैं आप बिहार से बिलोंग करते हैं तो आप बिहार में ही विधवा पेंशन के लिए आवेदन कर सकते हैं, आप महाराष्ट्र में नहीं कर सकते, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं यदि पति की मृत्यु हो जाने के बाद विधवा महिला शादी कर लेती है तो उसे इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। यदि महिला के बच्चे वयस्क हैं नहीं है तो महिला को vidhwa Pension Yojana का लाभ मिलेगा। उसके बाद यदि महिला का बच्चा वयस्क है और शारीरिक रूप से सक्षम नहीं है, यानी अगर आपका कोई बच्चा है जो वयस्क है, जवान है, काम करने योग्य नहीं है, अपंग वगैरह है, तो आप विधवा पेंशन का लाभ ले सकते हैं। अगर आपका कोई बच्चा है जो शारीरिक रूप से सक्षम है, आपको कमा के दे सकता है, तो आप विधवा पेंशन का लाभ नहीं ले सकते हैं। बेसिकली यही बात बताई गई है।
उम्र जो है 18 वर्ष से कम होने पर आपको लाभ नहीं मिलेगा, यानी बेसिकली अगर आप 18 से कम के उम्र के हैं तो आपको विधवा पेंशन का लाभ नहीं मिल पाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं विधवा पेंशन के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है, उसके लिए आपको वीडियो दिया गया है। इस वीडियो पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर वीडियो चालू हो जाएगा, आपको जो है पूरा प्रोसेस ऑनलाइन करने का मिल जाएगा। ठीक है, अगर आप यहाँ पर देखते हैं तो आपको मिल जाएगा। बात करते हैं आवेदन कैसे करना है, तो आवेदन करने के लिए बेसिक प्रोसेस है। सबसे पहले जो आप ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो आपको जो है अपने राज्य के आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। जैसे कि अगर आप यूपी से हैं तो आपको जो है SSPY की वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर देना है। अगर आप बिहार से हैं तो ई लाभार्थी के वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर देना है। इसी प्रकार से आप जिस राज्य से हैं उसका एक अलग वेबसाइट होगा। वेबसाइट पर जाते ही होम पेज पर आपको जो है विडो पेंशन के लिए लिंक देखने को मिलेगा। इस लिंक पर क्लिक करके आप जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म में अपनी जानकारी भरेंगे और फिर आप आवेदन कर देंगे। अगर आपको विधवा पेंशन आवेदन करने में कोई समस्या आती है तो आप हमसे कमेंट करके पूछेंगे, मैं आपको जो है विधवा पेंशन ऑनलाइन करने का वीडियो दे दूंगा। बेसिकली यहाँ पर आकर आप जो है पूरा प्रोसेस पढ़ सकते हैं। आपको जो है लिंक वगैरह दिया गया है, ऑफिशियल वेबसाइट वगैरह का आपको लिंक यहाँ पर दिया गया है जिसको आप चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं, जैसे ही आपका आवेदन राज्य सरकार के आधिकारिक वेबसाइट पर सफलतापूर्वक होता है, आपको आवेदन की एक रसीद दिख जाती है। रसीद को प्रिंट कर अवश्य रख ले, क्योंकि इसी के बदौलत आप भविष्य में अपने vidhwa Pension Yojana की स्थिति को चेक कर पाएंगे। तो बेसिकली जब आप आवेदन करते हैं तो आप जो है आपको एक लिस्ट मिलती है, रसीद मिलती है, उसके बदौलत आप जो है स्टेटस को चेक कर पाएंगे। और स्टेटस चेक कैसे करना है उसका भी प्रोसेस आपको दिया गया है। यानी अगर आप आवेदन करते हैं तो आप देख सकते हैं कि आपका आवेदन जो है वेरीफाई हुआ है या नहीं, आपका जो है स्टेटस अप्रूव्ड हुआ है या नहीं, तो वो आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, अगर अब तक आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इसको लाइक जरूर कर दीजिए दोस्तों, और इसे शेयर बिल्कुल करिएगा, क्योंकि लाइक और शेयर से ही हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। उसके बाद बात करते हैं ऑफिशियल वेबसाइट की, तो यहाँ पर आपको जो है अलग अलग राज्य के लिए ऑफिशियल वेबसाइट दिया गया है। जैसे आंध्र प्रदेश के लिए अगर आप आवेदन करना चाहते हैं यहाँ पर क्लिक करके आप आवेदन कर सकते हैं। अरुणाचल प्रदेश के लिए लिंक आपको दिया गया है, असम के लिए आपको यहाँ पर लिंक दिया गया है, बिहार के लिए आपको लिंक दिया गया है, चंडी छत्तीसगढ़ के लिए लिंक दिया गया है। इसी प्रकार से लगभग All State के लिए आपको यहाँ पर लिंक दिया गया है। ठीक है, तो आवेदन करने का प्रोसेस, लिंक वगैरह सब कुछ आपको दिया गया है। बात कर लेते हैं किसी स्टेट के लिए आवेदन की, तो यहाँ पर मैं आपको छोटा सा प्रोसेस बता देना चाहूँगा। अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आप जो S S P I U P dot G O V dot in की वेबसाइट पर चले जाएंगे, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था। यहाँ पर अगर आप आएंगे तो आपको जो है ओल्ड एज पेंशन स्कीम देखने को मिलती है, Widow Pension scheme देखने को मिलती है, यानी विधवा पेंशन देखने को मिलता है। Widow Pension पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं अप्लाई now का बटन है, उसके बाद लॉगिन का बटन है, उसके बाद जो है आप यहाँ पर आवेदन की स्थिति देख सकते हैं। अगर आपने आवेदन किया है तो आवेदन की स्थिति आप देख सकते हैं। अगर आप अप्लाई now के बटन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने जो है आवेदन फॉर्म खुलकर आ जाएगा। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे आवेदन तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको न्यू फॉर्म एंट्री पे क्लिक करना है क्योंकि आप नया आवेदन करना चाहते हैं। न्यू फॉर्म एंट्री पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको जो है कुछ डिटेल अपलोड करनी होगी। जैसे कि सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना जनपद सेलेक्ट करना है, निवासी सेलेक्ट करना है, तहसील सेलेक्ट करना है, उसके बाद जो है आवेदिका का नाम यहाँ पर डालना है, उनके पति का नाम डालना है, मकान संख्या डालना है, लोकेलिटी उनकी डालनी है, गली डालना है, लोकेलिटी उसका जो है डालना है, पिन कोड डालना है, पूरा पता डालना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं अपलोड रंगीन पासपोर्ट साइज फोटो महिला का अपलोड होगा। उसके बाद उनकी श्रेणी क्या है वो आपको डालनी है, उप श्रेणी क्या है वो आप डालेंगे, जन्म की तिथि क्या है वो डालेंगे, आयु अगर डालना चाहते हैं आयु डाल सकते हैं, जन्म तिथि का प्रमाण पत्र आपको जो है आयु प्रमाण पत्र आप अपलोड कर सकते हैं, जैसे कि शैक्षणिक अभिलेख चिकित्सीय द्वारा प्रदान प्रमाण पत्र आप अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद जो है संपर्क सूत्र मोबाइल नंबर की जानकारी आपको यहाँ पर भरनी होगी। उसके बाद यहाँ पर आप जो है बैंक सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद जो है बैंक शाखा सेलेक्ट करेंगे, खाता संख्या डालेंगे, बैंक का पासबुक का जो फ्रंट पेज आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा, जो भी फ्रंट पेज है वो आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। उसके बाद जो है आय का विवरण आपको डालना है, वार्षिक आय क्या है, उसके बाद तहसील आपको डालनी है, उसके बाद जो है तहसील द्वारा प्रमाण आय प्रमाण पत्र जो आपको मिलता है उसको यहाँ पर आपको अपलोड करना होगा। अपलोड करने के बाद जो है पति की मृत्यु की दिनांक आपको यहाँ पर डालनी है, पति का मृत्यु प्रमाण पत्र आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं घोषणा करना होगा, यहाँ पर कैप्चा कोड डालना होगा, सबमिट करना होगा। सबमिट करने के बाद आपको जो है एप्लीकेशन रेफरेंस आईडी मिल जाएगी, उस आईडी के बदौलत आप जो है अपने स्टेटस वगैरह को चेक कर पाओगे और सारी जानकारी आपको यहाँ पर दी गई। क्या कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो आप यहाँ सरकारी योजना डॉट कॉम पर जाकर देख सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल techgupta को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों आपका अपना ही चैनल है, भाई का ही चैनल है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और यहाँ पर क्लिक करके ऑल कर दीजिए। अगर आप कुछ पूछना या जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप जो है कमेंट कर सकते हैं। कमेंट करने का प्रोसेस काफ़ी सेम है, काफ़ी ईजी है। आप लोग जो है बहुत ही ईजिली हमारे चैनल पे आकर कमेंट कर सकते हैं और उसका रिलेटेड आपको जो है इन्फॉर्मेशन अपडेट मिल जाएगी। तो बस आज की इस वीडियो में यही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आप सभी का दिन शुभ हो, जय हिंद, वंदे मातरम।